अचानक से हालात बदल गए, तुरंत ही जज्बात बदल गए। आज ऐसा ही कुछ मार्केट में हुआ है दोस्तों। कहां हम शॉर्ट करने की बातें क्या करते थे और आज सबको चौंकाते हुए, हैरान करते हुए मार्केट ने धनतेरस के दिन धन धन बरसाया है बुल्स के लिए। और दोस्तों ऐसा क्यों ना हो, क्योंकि जब Financial सेक्टर, बैंकिंग सेक्टर जो कि मार्केट का अराउंड 35 टू 36% है, जब वो चलेगा तो आपको मालूम है कि किस साइड पर मार्केट जाएगी। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है जसबीर और Jassi Tech में आप सबका हार्दिक स्वागत करता हूं। सबसे पहले ही बता देता हूं, जिन लोगों ने आज सेटअप पे काम किया होगा उनको बरसा होगा धन, उनके ऊपर धन की वर्षा हुई होगी, और जिन्होंने सेटअप के इर्द गए होंगे उनका तो भाई कुछ कह नहीं सकता हूं। अब आज मैं वही बात करूंगा कि जो सुबह सुबह या कल शाम को मैंने जो वीडियो दिया था उसमें क्या बात हुई थी, उस पर बात करूंगा। और क्या जीरो हीरो चली फिन निफ्टी की, वो आप लोगों को मालूम है कि जबरदस्त चली है, जीरो हीरो भी अच्छी चली है और जीरो हीरो पर भी कल मैंने आप लोगों को वीडियो दिया था। आज bank निफ्टी की जीरो हीरो का वीडियो जो है ना एंड स्क्रीन पे लगा हुआ है, जिसको देखना हो वो भी देख लेना। फिन निफ्टी की तो भाई जीरो हीरो बहुत कामयाब रही है। अब जरा आज से आज की शुरुआत करते हैं और देखते हैं। सबसे पहले ऐसा करेंगे, हम फिन निफ्टी पर ही आज चर्चा करेंगे। फिन निफ्टी की आज थी एक्सपायरी, तो आज फिन निफ्टी पर क्या बातचीत हुई थी। फिन निफ्टी पर बातचीत जो हमारी हुई थी, मतलब बिल्कुल स्टार्ट से करेंगे, ये नहीं है कि मतलब एंड पे जाके कर रहा हूं कुछ नहीं, सवा नौ से हमारी बातचीत ये हुई थी कि भाई अगर हम तेईस आठ सौ सत्ताईस के नीचे जाएंगे तो सेल साइड के बारे में सोचेंगे। अब आइए तेईस आठ सौ सत्ताईस, twenty three eight twenty seven. अब कुछ लोग कहेंगे साहब दूसरी जो कैंडल थी नौ बीस के बाद वाली, उसमें हम तेईस आठ सौ सत्ताईस के नीचे चले गए। बिल्कुल साहब चले गए, no doubt about it. But क्या twenty three eight twenty seven के नीचे एक भी कैंडल क्लोज हुई? एक भी कैंडल तेईस आठ सौ सत्ताईस के नीचे क्लोज नहीं हुई। और जब हम सेटअप पे काम करते हैं तो हम कहते हैं कि 827 के नीचे एक तो बात कैंडल क्लोज हो और नेक्स्ट कैंडल उसका लो काटे। एक भी कैंडल ऐसी नहीं है जो उसके नीचे क्लोज हुई और उसके बाद उसका लो काटने का तो कोई सवाल पैदा ही नहीं होता। अब उसके बाद क्या हुआ, बातचीत क्या हुई कि तेईस नौ सौ, <clears throat> कल मैंने बात की थी कि तेईस नौ सौ के ऊपर हम लोग बाय साइड के बारे में सोचेंगे, तेईस आठ सौ के नीचे ही हम लोग दिक्कत में आएंगे, क्योंकि कल कॉल राइटर्स और पुट राइटर्स को बहुत ज्यादा डेटा नहीं बता रहे थे, ना कॉल साइड में ना पुट साइड में। तो किसी भी तरफ फूटेगा, अच्छा खासा फूटेगा। और हमने फिर बात की थी कि अगर तेईस नौ सौ के ऊपर नौ सौ तैंतीस क्रॉस करता है, twenty three nine thirty three, यहां से एक अच्छा अपसाइड का मुंह मिल जाएगा। आप ये देखिए कि तेईस नौ सौ के आसपास, नौ सौ तैंतीस के आसपास हमको एक अच्छा खासा रेजिस्टेंस दिखता रहा, लेकिन जब इसने पार किया तो सीधा सीधा लेवल था तेईस नौ सौ पिचानवे, यानी कि चौबीस हजार, twenty three nine ninety five भी आपको प्राप्त हो गया। और उसके बाद चौबीस हजार पचपन का लेवल था, वो भी आपको भली भांति प्राप्त हो गया।
और चौबीस एक सौ तक का मेरा लेवल था कि चौबीस एक सौ तक एक बार को टेस्ट होना चाहिए अगर अपसाइड जाते हैं। लेकिन मुझे भी शायद इतनी वो नहीं थी कि भाई एक इतना बड़ा मूव, एक शॉर्ट कवरिंग मूव आएगा फिन निफ्टी में, और फिन निफ्टी चौबीस तीन सौ सत्तावन मतलब ट्वेंटी फोर थ्री एट्टी के आसपास तक का हाई लगाकर आया आज वापस। तो अब आप देख लीजिए जिस जिसने भी सेटअप पर किया होगा काम उसको तो कहीं कोई दिक्कत फिन निफ्टी में नहीं आई होगी। हाँ, कुछ लोग फिर भी कहेंगे कि साहब हम तो नुकसान में रहे, हम तो नुकसान में रहे। अब भाई नुकसान में रहे तो अब बताइए मैं क्या कर सकता हूं। दो परसेंट ऊपर क्लोज हुआ है। सिर्फ एक स्टॉक ऐसा था जो डिक्लाइन में था, वो था श्रीराम फिन। बाकी पीएफसी बहुत तेजी दिखा रहा था, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नतीजों से पहले तेजी दिखाता हुआ, आरईसी लिमिटेड भी तेजी थी, एमसीएक्स और एलआईसी हाउसिंग फाइनेंस में भी आप लोगों को तेजी ही दिखाई दी है। अब जरा सीएनएक्स फाइनेंस की एक और चीज देख लेते हैं कि क्या फिन निफ्टी, क्या फिन निफ्टी डेली चार्ट पर हम लोग किस स्थिति में हैं। डेली चार्ट पर अगर मैं इनको रिमूव कर दूं, ड्राइंग्स को रिमूव कर देता हूं और फिन निफ्टी के डेमास को देखते हैं तो हमको पता चलता है कि अब हम सभी इंपॉर्टेंट डेमास के ऊपर आ गए हैं। अब सेल ऑन बाउंस की मार्केट नहीं रही है फिन निफ्टी के लिए, सेल ऑन बाउंस नहीं रहा है। अब आगे चलेंगे और देखने की कोशिश करेंगे कि बैंक निफ्टी की क्या है स्थितियां। जब हम बैंक निफ्टी की स्थितियां देखते हैं तो बैंक निफ्टी पर क्या बातचीत हुई थी कि इक्यावन वन सिक्सटी के नीचे ही हम सेल साइड के बारे में सोचेंगे। आपके सामने बिल्कुल क्लियर इक्यावन वन सिक्सटी के नीचे टेस्ट भी नहीं हुआ। हम लोगों ने बात की थी कि इक्यावन पांच सौ शायद नब्बे के करीब का हाई था पिछले दिन का, लेकिन मैंने कहा था इक्यावन सिक्स हंड्रेड को हम पार जब तक नहीं करते तब तक बाय साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। उसके बाद भी इक्यावन सिक्स डबल सेवन का लेवल दिया था, जहां पर आप लोगों को बताया गया था कि इक्यावन सिक्स डबल सेवन पर बहुत सारे डेमास जो है ना इकट्ठे होके बैठे हैं वहां पे, अगर उसको पार कर गए तो एक बहुत शार्प अपसाइड आ सकती है, जो हमको इक्यावन सेवन एटी थ्री, इक्यावन सात सौ तिरासी वो भी आया, इक्यावन नौ सौ सात, fifty one nine hundred, nine hundred seven की ओर लेके जा सकती है। और उसके बाद अगर हम चले तो हम fifty two thousand thirty two की ओर बढ़ता हुआ देख पाएंगे अपने बैंक निफ्टी को। लेकिन आज तो भाई बैंक निफ्टी में तो H D Axis sorry ICICI bank और स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की तेजी ने आपको बावन हजार तीन सौ चौवन भी दिखा दिया, यानी fifty two three fifty four भी दिखा ही दिया है। अब डेली टाइम फ्रेम पर अगर हम चलते हैं और कुछ कोशिश करते हैं देखने की, आ, सबसे पहले तो मैं रिमूव करता हूं इन ड्राइंग्स को और यहां पर देखते हैं कि क्या हम नौ डेमा के ऊपर हैं। जी हाँ, यहां पर भी अब हम नौ, बीस, पचास, सौ, दो सौ के ऊपर जरूर स्थित हैं। लेकिन अभी भी एक चीज याद रखिएगा दोस्तों कि हमारे नौ डेमा के ऊपर बीस और पचास डेमा स्थित है।
अब यहां से इसका अपसाइड का अगर मूव नहीं आता है तो दिक्कत फिर हो सकती है, अदरवाइज यहां से एक अपसाइड का मूव दिखना चाहिए जो हमको दोबारा से ऑल टाइम हाई टेस्ट कराने के लिए लेकर जा सकता है। कुछ लोग कुछ दिन से क्या कह रहे थे कि साहब ये तो सब कुछ टूट चुका है और अब अट्ठारह हजार दिखेगा, bank nifty में चालीस हजार बयालीस हजार दिखा रहे थे, और मैं कह रहा था भाई टेक्निकल्स पल पल बदलता हुआ दृश्य होगा, और वैसा ही पल पल बदलता हुआ दृश्य आपको देखने को हो गया है प्राप्त। अब अगर हम bank nifty की बात कर लें तो bank nifty में आज मुझे लगता है कि शायद ही कोई स्टॉक ऐसा होगा जो दिक्कत में होगा। जी हाँ, एक स्टॉक था दिक्कत में, इंडसइंड bank. नतीजों के बाद भाई नतीजे इसके मतलब इतने बुरे बुरे तो थे ही, इसमें कोई शक है नहीं, लेकिन जो उन्होंने एक कमेंट्री दी ना, वो ऐसी कमेंट्री दी पूरी इकोनॉमी के लिए दिक्कत भरी कमेंट्री है वो। ये याद रखिएगा, वो कमेंट्री सिर्फ इंडसइंड bank के लिए नहीं, सबके लिए दिक्कत भरी कमेंट्री है। फेडरल bank नतीजों से पहले नौ परसेंट तेज, पांच परसेंट तेज से, से भी ज्यादा तेज एसबीआई एंड आईसीआईसीआई bank भी तेज दिख रहा है तीन परसेंट। और भाई तीन तीन परसेंट अगर तेज चलेगा आईसीआईसीआई bank तो फिर आप समझ सकते हैं कि बड़ा स्टॉक है। पीएनबी और कैन bank भी तेजी दिखाते हुए दिख रहे थे। अब बात कर लेते हैं हम दोस्तों एक बार को कि निफ्टी फिफ्टी पर क्या बात हुई थी। याद रखिएगा कि जो तेजी हमको Financial सर्विसेज में दिखी है वो अभी भी निफ्टी फिफ्टी में वो तब्दील नहीं हुई है। अब क्यों नहीं हुई, अब ये देखिए आपके सामने। हमने कल बात की थी कि अगर हम twenty four two ninety nine, चौबीस दो सौ निन्यानवे के नीचे जाएंगे, चौबीस दो सौ निन्यानवे के नीचे जाएंगे तो हम लोग सीधा सीधा किस साइड पे चलेंगे, सेल साइड पे चलेंगे। सुबह सुबह पहली कैंडल चौबीस दो सौ निन्यानवे तोड़ चुकी है जी, चौबीस दो सौ बावन आएगा, चौबीस दो सौ बावन के नीचे चौबीस दो सौ सोलह का लेवल है और उसके नीचे चौबीस एक सौ इकहत्तर। आप चेक कर सकते हैं कि क्या ये सभी लेवल्स टेस्ट हुए और चौबीस एक सौ इकहत्तर में किस तरह से, किस तरह से एक बेस बना है। हाँ ठीक है, चौबीस एक सौ चालीस नीचे डाउन साइड पे जरूर गया, लेकिन बेस देखिए, लेवल्स, लेवल्स चेक कीजिए, चौबीस एक सौ सत्तर इकहत्तर का लेवल जो है वहीं से एक बेस बना और दोबारा से चौबीस दो सौ सोलह, चौबीस दो सौ बावन, चौबीस तीन सौ पार हुआ। और जब आपको मालूम है पिछले दिन का हमने twenty four two double nine का रख रखा था, इसके ऊपर अगर चलना स्टार्ट करेगा तो फिर हमारी थ्योरी काम करेगी कि अब हम पिछले दिन के हाई को भी टेस्ट करने जा सकते हैं। और वैसे ही कुछ हुआ, चौबीस चार सौ बाईस भी टेस्ट हुआ और चौबीस चार सौ चौरासी, twenty four four eighty four तक के लेवल्स आपको देखने को प्राप्त हुए हैं। अब बैंकिंग एंड फाइनेंस सेक्टर के अलावा अगर हम देखेंगे तो ऐसा कोई बहुत तेज चल रहा हो नहीं दिखाई दिया। इकतीस एडवांसेस में और डिक्लाइंस में अट्ठारह स्टॉक्स थे निफ्टी फिफ्टी में। एसबीआईएन तेज चल रहा था, बेल तेज चल रहा था, आयशर मोटर्स तेज था, एचडीएफसी लाइफ तेज था, एसबीआई लाइफ तेज था। वहीं मारुति, नतीजे, नतीजे मारुति के नतीजे थे साहब आज सवा चार, साढ़े चार परसेंट पिटा है। नतीजों के बारे में अब आपको मालूम ही था कि भाई इसमें दिक्कत तो ऑटो सेक्टर में दिक्कत तो है ही, ऑटो सेक्टर ने ही रादर दिक्कतें स्टार्ट की थी मार्केट के लिए। जो इतने दिन से दिक्कत चल रही थी वो ऑटो सेक्टर की ही बनाई हुई दिक्कत थी कि डीलरशिप्स पे गाड़ियां खड़ी हैं, कंपनियां उसका क्रेडिट ले रही हैं, तो भाई अब कुछ कहीं ना कहीं तो कभी ना कभी तो उसका असर आना है ना।
टाटा मोटर्स पिटा है चार परसेंट, हीरो मोटोकॉर्प भी पिट रहा था और पिट रहे थे डॉक्टर रेड्डी और सन फार्मा भी। और अब दोस्तों हम चलेंगे कल के लिए लेवल्स निकालेंगे, पहले बैंक निफ्टी फिर निफ्टी, उसके बाद फिन निफ्टी की ओर भी चलेंगे, लेकिन उससे पहले एक चीज रह गई है, निफ्टी मिड कैप। नहीं तो बहुत लोग ऐसे हैं जो कहते हैं जसबीर भाई निफ्टी मिड कैप पे क्यों नहीं आज चर्चा हुई। आइए देखते हैं निफ्टी मिड कैप पर क्या बातचीत थी हमारी और वैसा चला या नहीं चला। अब लेवल्स आते हैं या नहीं आते भाई, मैं तो बार-बार आपको दिखाता हूं, लेकिन क्या कहूं, अब कुछ लोग फिर भी लॉस में हैं, कुछ लोग फिर भी कहते हैं कि नहीं भाई मजा नहीं आ रहा। हमने बात की थी कि अगर बारह तीन सौ तिहत्तर टूटेगा तो हम सेल साइड के बारे में जाएंगे। साढ़े नौ बजे टूट गया था जी, नौ बीस नौ पच्चीस के आसपास टूट गया था और उसके बाद हमारा लेवल ट्वेल्व थ्री थर्टी फोर का था। आप देख सकते हैं बारह तीन सौ चौंतीस भली भांति आया और इनफैक्ट बारह तीन सौ आठ का लो लगा है। उसके बाद अगर ट्वेल्व थ्री सेवेंटी थ्री जो पिछले दिन का लो था, अगर उसके ऊपर, सॉरी माफ कीजिए, बारह तीन सौ तिहत्तर मैंने सेल का था, इसके ऊपर अगर हम चलना स्टार्ट करेंगे तो हम फिर से बाय साइड की ओर चल पड़ेंगे और हमको बारह चार सौ इक्कीस ट्वेल्व फोर ट्वेंटी वन दिखेगा, जिसके ऊपर तो भाई क्लियर था कि अब हम बाय साइड पर ही रहेंगे। ट्वेल्व फोर फिफ्टी वन, बारह चार सौ इक्यावन भी आया, बारह चार सौ तिरानवे था उसके ऊपर लेवल, वो भी आपको भली भांति प्राप्त हुआ और बारह पांच सौ अट्ठाईस तक के लेवल थे और आपको बारह पांच सौ अट्ठाईस भी आया, बारह पांच सौ सैंतीस का हाई लगा है निफ्टी मिड कैप में। तो भाई जिसको ये लगता है कि लेवल्स नहीं आते उनको आज ये आंसर चार्ट दे रहा होगा। अब एक बार को ऐसा करते हैं, इनको रिमूव कर देता हूं सभी ड्राइंग्स को और देख लेते हैं कि निफ्टी मिड कैप, जैसा कि हमने अभी बात की, बैंक निफ्टी और फिन निफ्टी दोनों ही अपने इंपॉर्टेंट डेमास के ऊपर आ चुके हैं, लेकिन अभी भी, अभी भी सौ डेमा के नीचे क्लोजिंग दे रहा है जी निफ्टी मिड कैप। खतरा अभी भी टला नहीं है निफ्टी मिड कैप पर से। जैसा कि आपने देखा फिन निफ्टी और बैंक निफ्टी पर से खतरा टल चुका है, लेकिन निफ्टी मिड कैप पर से खतरा नहीं टला है। और क्या ये खतरा निफ्टी फिफ्टी पर से भी टल गया है या नहीं, आइए देखते हैं। तो दोस्तों जब हम देखेंगे तो हमको प्राप्त हो पता चलेगा कि अभी भी सौ डेमा पर ही क्लोजिंग दी है, यानी कि हंड्रेड डेमास के नीचे ही है निफ्टी मिड कैप, निफ्टी फिफ्टी दोनों ही वीक, फिन निफ्टी बैंक निफ्टी दोनों ही तेज। आइए अब चलते हैं हम लोग कि निफ्टी मिड सेलेक्ट से स्टार्ट करेंगे कि कल के लिए क्या लेवल्स रह सकते हैं। चलिए लेवल्स पर जब हम बात करेंगे तो पंद्रह मिनट का चार्ट लगाएंगे और लेवल्स की करते हैं बातचीत। Auto fits data to screen और ये रहे आपके लेवल्स। अब हम दोस्तों बारह पांच सौ सैंतीस, ट्वेल्व फाइव थर्टी सेवन के ऊपर ही बाय साइड के बारे में सोचेंगे। बारह पांच सौ सैंतीस के ऊपर हमारा क्या लेवल आएगा? बारह पांच सौ सैंतीस के ऊपर जो हमारा लेवल आएगा वो रहेगा ये, विच इज ट्वेल्व माफ कीजिएगा, बारह पाँच सौ पिचहत्तर, ट्वेल्व फाइव थर्टी सेवन के ऊपर ट्वेल्व फाइव सेवेंटी फाइव और ट्वेल्व फाइव सेवेंटी फाइव के ऊपर अगर हम गए तो हमको एक बार को ये लेवल प्राप्त हो सकता है which is twelve six zero six one eight, बारह छह सौ अट्ठारह का अपसाइड का लेवल। वहीं दोस्तों अगर डाउन साइड की बात करते हैं तो अब बारह तीन सौ आठ, बारह तीन सौ आठ हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है, एक सपोर्ट रहना तो चाहिए, लेकिन बारह तीन सौ आठ से पहले क्या कोई हमारे लिए सेटबैक के तौर पे नहीं काम करेगा? क्या हमारे लिए कोई इससे पहले नीचे कोई सपोर्ट है? देखिए ये याद रखिएगा कि अब हमारे लिए बारह चार सौ चौवन का एक सपोर्ट रहेगा। Twelve four fifty five four टूटता है, बारह चार सौ चौवन अगर टूटता है तो हम सेल साइड के बारे में सोचेंगे। और उसके बाद हमारा लेवल आएगा ये which is twelve four zero one, बारह चार सौ एक, और बारह चार सौ एक अगर टूट गया तो फिर हमको एक बार को बारह तीन सौ सड़सठ, बारह ती-, बारह चार सौ एक और बारह चार सौ एक के नीचे ये लेवल आ सकता है हमारा, बारह चार सौ एक, बारह तीन सौ पैंसठ, twelve three sixty five and twelve three zero eight आ सकते हैं। और दोस्तों अब अप साइड के लेवल्स भी आपके सामने लगा दिए मैंने, और मैंने डाउन साइड के लेवल्स भी आपके लिए निफ्टी मिड कैप पर लगा दिए हैं। बात कर लेते हैं bank nifty. bank nifty भाई बुलिशनेस, बुलिशनेस बादशाह बुलिशनेस दिखा रहा है, आईसीआईसीआई bank बुलिशनेस दिखा रहा है। आइए एक घंटे के चार्ट पर देखते हैं कि क्या रह सकते हैं लेवल्स। जब हम अब एक चीज याद रखिएगा, यहां पर हमको एक रेजिस्टेंस दिखाई देगा। सबसे पहले उस रेजिस्टेंस की बात करते हैं। ये रहा आपका वो रेजिस्टेंस fifty four, fifty two five seventy eight, fifty two five seventy eight जो है हमारे लिए बड़ा रेजिस्टेंस है। बावन पांच सौ अठहत्तर हमारे लिए बहुत बड़ा रेजिस्टेंस रहने वाला है। हालांकि ठीक है, बावन तीन सौ चौवन के ऊपर अगर हम चलना स्टार्ट करेंगे which is fifty two three fifty four के ऊपर अगर हम चलना स्टार्ट किए तो हम बाय साइड के बारे में जरूर सोचेंगे। फिफ्टी टू थ्री फिफ्टी फोर जो आज का हाई है उसके ऊपर चले तो बावन पांच सौ पांच सौ अठहत्तर एक रेजिस्टेंस रह सकता है। अगर ये रेजिस्टेंस तोड़ा तो फिर से एक शॉर्ट कवरिंग मूव देखने को मिल सकता है जो कि हमको लेके जा सकता है सीधा सीधा बहुत तकड़ा तेज ऊपर को लेके जाएगा और यहां तक लेके जा सकता है बावन सात सौ अट्ठासी तक, fifty two seven eighty eight की ओर लेके जा सकता है। और fifty two seven eighty eight टूटा तो fifty two nine eighty eight, बावन नौ सौ अट्ठासी यानी कि तिरपन हजार की ओर बढ़ते हुए bank nifty को हम देख पाएंगे उस स्थिति में। लेकिन आज शॉर्ट कवरिंग मूव था, हर रोज ऐसे मूव नहीं आते हैं दोस्तों। अब हम बात करेंगे डाउन साइड की, कहां से प्रॉब्लम आ सकती है। देखिए अगर हम बावन हजार के नीचे इस बार फिर से खिसके फिफ्टी वन नाइन फोर्टी, इक्यावन नौ सौ चालीस के नीचे अगर हम खिसकते हैं तो हमारे लिए सेल का सिग्नल दोबारा प्राप्त हो जाएगा। फिफ्टी वन नाइन फोर्टी के नीचे हम लोग देखेंगे सीधा सीधा इक्यावन छह सौ, एक मिनट रुकिए, आपको लेवल आएगा ये 51,796, इक्यावन सात सौ छियानवे, उसके नीचे इक्यावन छह सौ तिरसठ का लेवल। अब दोस्तों आपने देखा निफ्टी मिड कैप में और बैंक निफ्टी के लेवल्स मैंने आपको दे दिए हैं। अब बात कर लेते हैं निफ्टी 50 की। हालाँकि बैंक निफ्टी के लेवल्स देने से पहले मुझे आपसे बातचीत करनी चाहिए थी ऑप्शन चेन की, तो चलिए ऑप्शन चेन पर भी कर लेते हैं बातचीत। जब हम ऑप्शन चेन देखते हैं बैंक निफ्टी की, जिसकी कल है एक्सपायरी, तो हमको मालूम चलता है कि बैंक निफ्टी जो कि आज बावन तीन सौ के ऊपर क्लोज हुआ है, फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड पर देखते हैं क्या स्थितियां हैं। फिफ्टी टू थ्री हंड्रेड पर दोस्तों भर भर के पुट राइटिंग है, fifty two two hundred, fifty two one hundred, fifty two thousand पे भर भर के पुट राइटिंग है, यानी कि तेजी का पूरा पूरा दारोमदार नजर आता हुआ दिख रहा है। अगर हमको कहीं पर कॉल राइटिंग दिखती है, क्या बावन पांच सौ पे दिखती है? जी नहीं, बावन पांच सौ पर भी कॉल राइटिंग नहीं दिखाई दे रही है ज्यादा, थोड़ी बहुत है, बहुत खास नहीं है। अगर हमको कहीं पर आप रेजिस्टेंस मिलती है तो अब वो बावन आठ सौ से पहले कहीं नहीं दिखती है। फिफ्टी टू एट हंड्रेड और फिफ्टी थ्री थाउजेंड पर ही कुछ रेजिस्टेंस है, अदरवाइज फिफ्टी थ्री थाउजेंड भी अगर पार कर लिया, अब यहाँ पर मैंने fifty two nine eighty eight तक का लगाया, लेकिन अगर तिरपन हजार पार कर लिया तो तिरपन एक सौ नब्बे, तिरपन दो सौ के आसपास, तिरपन एक सौ अट्ठानवे, तिरपन दो सौ, फिफ्टी थ्री टू हंड्रेड तक भी चले जाएं तो कोई अतिशयोक्ति नहीं होगा। ऑप्शन चेन तो भाई यही कह रही है। अब बात कर लेते हैं आपकी प्यारी निफ्टी फिफ्टी की। निफ्टी फिफ्टी कहाँ क्लोज हो रहा है देख लीजिए, सौ डेमा, सौ डेमा पर है। वीकनेस अभी भी बरकरार, वीकनेस अभी भी निफ्टी फिफ्टी में है बरकरार। और जो निफ्टी फिफ्टी में बरकरार है वीकनेस, तो भाई थोड़ा देख सोच के ही काम कीजिएगा। और अब हम लोग एक बहुत बड़े रेजिस्टेंस पर भी खड़े हैं। निफ्टी फिफ्टी पर एक बड़े रेजिस्टेंस की बात कर लूं, चौबीस चार सौ चौरानवे, चौबीस पांच सौ का एक जो रेजिस्टेंस है, इसको ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड ही रखते हैं। देखिए ट्वेंटी फोर फाइव हंड्रेड एक साइकोलॉजिकल रेजिस्टेंस है। चौबीस पांच सौ के ऊपर जब तक हम नहीं चलेंगे बाय साइड के बारे में नहीं सोचेंगे। चौबीस पांच सौ के ऊपर जो हमारा लेवल आएगा वो आएगा चौबीस पांच सौ चवालीस, that is twenty four five forty four. और चौबीस पांच सौ चवालीस के ऊपर गए तो हम लोग चौबीस पांच सौ बयासी, twenty four five eighty two, and above that we might be able to see twenty four six twenty three, चौबीस छह सौ तेईस भी आ सकता है। डाउन साइड की अगर बात करेंगे हम तो डाउन साइड में दोस्तों अब हम चौबीस तीन सौ छियानवे, twenty four three ninety six, चौबीस तीन सौ छियानवे के नीचे अगर गए तो हम सेल साइड के बारे में सोचना शुरू दोबारा से देंगे कर। दोबारा क्या कर देंगे, अभी हम देखिए हैं ही अभी सेल ऑन बाउंस पर, निफ्टी में सेल ऑन बाउंस है अभी भी, याद रखिएगा। हमारे को लेवल आ सकता है चौबीस तीन सौ बासठ का, twenty four three sixty, three sixty, चौबीस तीन सौ साठ, चौबीस तीन सौ बासठ के करीब का एक लेवल आ सकता है। Twenty four three ninety वन, ये रहा ये लेवल 24,360 का। और चौबीस तीन सौ साठ भी अगर टूट गया दोस्तों तो हमारा लेवल रहेगा ये। What is that level? 24,321, चौबीस तीन सौ बीस, तीन सौ इक्कीस का लेवल रह सकता है। तो दोस्तों आपने अब देखा कि लेवल्स हमने किस तरह से दिए हैं। देखिए जब हम लेवल टू लेवल काम करते हैं ना तो एक आनंद ही अलग होता है। जल्दबाजी में करेंगे तो आपको मालूम है जल्दबाजी के नतीजे अच्छे नहीं होते हैं। अच्छा दोस्तों मैं आपको बता देना चाहता हूं कि लास्ट की शायद दो या तीन सीट्स हैं चार नवंबर वाले बैच की, दो ही हैं रादर I would say. तो आज ही मुझे लगता है कि आज रजिस्ट्रेशन उसकी पूरी हो जाएंगी। Pinned message of the video में और डिस्क्रिप्शन ऑफ द वीडियो में रजिस्ट्रेशन का लिंक दे रखा है। टेन थाउजेंड उसका फीस है जो कि आप क्रेडिट कार्ड से भी पे कर सकते हैं और आपका जो भी यूपीआई है, फोन पे, पेटीएम, जीपे, इससे भी पेमेंट कर सकते हैं। नंबर वहां पर दे रखा है डिस्क्रिप्शन में, व्हाट्सएप नंबर, अगर किसी को कोई भी जानकारी लेनी हो तो व्हाट्सएप पे मैसेज करके जानकारी भी उस बैच के बारे में ले सकते हैं। हाँ, कुछ लोग कहते हैं क्या रिकॉर्डिंग मिलेगी? देखिए जब आप रजिस्टर करेंगे तो आपके ऑटोमेटिकली आपके पास जब आप लॉगिन आईडी भी आएगा और रिकॉर्डिंग्स भी जो होंगी वो भी आपको प्राप्त होंगी। वैसे ये क्लास लाइव होती है जूम एप्लीकेशन पर। आज ही रजिस्टर कर लीजिएगा। <clears throat> साथ में ये भी बता देना चाहता हूं कि जो भी बातचीत इस वीडियो में की गई है सिर्फ और सिर्फ Academic पर्पसेस से की गई है, इसका बाय सेल की सलाह से कोई लेना देना नहीं है। बाय सेल की सलाह के लिए आप अपने Financial advisor से कीजिएगा बातचीत। उम्मीद करता हूं आप ऑलरेडी वीडियो को लाइक कर चुके होंगे, नहीं किया तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा दोस्तों। And my dear friends, if you have not subscribe to this channel, do subscribe in now. शुक्रिया, नमस्कार, धन्यवाद, बाय बाय।